Hey guys, hello and welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। सो, आज के इस वीडियो में अगेन हम बात करेंगे PhD admission 2021 से रिलेटेड कुछ अपडेट्स की, जो कि डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ की है। So Pune university, Jiwaji university, iitgoa, etcetera. So etcetera क्यों? क्योंकि देखिए इससे भी ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ हो सकती हैं और थंबनेल का अपना एक लिमिटेशन होता है, इसीलिए यूजुअली हम मेंशन नहीं करते हैं, सिर्फ लास्ट डेट एक्सटेंडेड और ऐसा कुछ मेंशन करते हैं। बट हाँ, जितना हो पाया मैंने ट्राई किया, उसे इंक्लूड किया है। ये main universities I think major updates इनकी तरफ से हैं एंड बाकी हम देखेंगे जो भी अपडेट्स हैं। And I am not saying कि हाँ हंड्रेड परसेंट होगी, बट देखते हैं। सो यस, क्योंकि देखिए स्टार्ट करते हैं वीडियो तो हमें भी नहीं पता होता कि you know जब तक हम वीडियो रिकॉर्ड करते हैं हो सकता है कोई और यूनिवर्सिटी है जिनकी तरफ से अपडेट्स आ जाए। So it is like that. So anyways देखिए आप इस वीडियो को देखिए और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो आपको पता है इसे लाइक करना है, शेयर करना है और आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा प्लीज़, राइट। एंड येस, आपके कोई भी व्यूज़ हैं, कमेंट्स हैं या सजेशंस हैं, सो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, राइट। सो यस, ये था कुछ ओवरव्यू और हम देखते हैं हम अभी डायरेक्टली वेबसाइट्स को। सारे ही वेबसाइट्स की वेब पेजेस के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आपको सिंपली इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को ओपन करना है, राइट। उसके बाद आप लिंक्स पे डायरेक्टली क्लिक करके इन वेबसाइट्स पे विजिट कर सकते हैं। सो आई रियली होप कि ये सारी you know छोटी चीज़ें हैं, I know, but still आपके लिए हेल्पफुल होगी बिकॉज हमने खुद, आई I mean mean, मैंने खुद कई वीडियोस देखे हैं। ऑब्वियसली जब हम प्रिपरेशन करते हैं तो हम बहुत सारे चैनल्स को देखते हैं, एट टाइम्स हमें लिंक्स नहीं मिलते और उससे भी ज़्यादा टाइम्स हमें रिप्लाई नहीं मिलता है। सो, इसलिए एनीवेज ये इनिशिएटिव आई वोंट से ये uh, छोटी सी कोशिश है कि आपकी हेल्प हो सके। बहुत ओवरव्यू दे दिया मैंने, अभी चलिए डायरेक्टली विजिट करते हैं वेबसाइट्स पे।
So yes, first of all Pune University, Savitribai Phule Pune University, आपको पता है इनकी तरफ से forms आए हुए थे रिसर्च के लिए, बेसिकली PhD के लिए। सो, आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं अभी भी। Yes, thirty first July last date थी और उसी डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है। वही नोटिस है एक्सटेंशन से रिलेटेड जो कि इस पर्टिकुलर वीडियो में हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे। वन मोर थिंग कि आपको सजेशंस में लिंक मिल जाएगा उस वीडियो का। आई I mean mean, अगर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है so you might have miss that, so आप उसे देख सकते हैं। सजेशंस में आपको लिंक दिख जाएगा एंड सब्जेक्ट्स और बाकी इन्फॉर्मेशन उसमें प्रोवाइड की है। सो, एक रिक्वेस्ट भी है कि प्लीज़ जिस भी वीडियो को आप देखें उसे प्लीज़ पूरा देखिए, जो एटलीस्ट बताया गया उस वीडियो में उसे फिर से कमेंट में मत पूछा करिए, because you know what happens कि इतनी सारी नोटिफिकेशंस हैं तो लिटरली मुझे जेन्युइनली नहीं याद होता है कि किस में कितनी सीट्स है, कौन सा सब्जेक्ट है नहीं है। सो, मुझे भी अल्टीमेटली वही करना होता है कि अपना वीडियो या फिर फिर से नोटिफिकेशंस पढ़ने पड़ते हैं एंड एट टाइम्स बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट होता है बिकॉज ऑब्वियसली टाइम का issue. So please it's a request कि आप वीडियो को पूरा देख लिया कीजिए। आप उसे फास्ट फॉरवर्ड मोड में देख सकते हैं, नो इश्यूज एट ऑल, तब भी आप एटलीस्ट इन्फॉर्मेशन मिस नहीं करेंगे। ओके, सो येस, आप उसे देख लीजिएगा इस वीडियो को देखने के बाद। तो देखिए आप सबसे पहले इस पर्टिकुलर वेबसाइट पे विजिट करेंगे जो कि येस इसी के थ्रू आपने रजिस्टर किया होगा।
ये आपने पहले देखा होगा। सो यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे तो इंपॉर्टेंट नोटिस का ये सेक्शन है। सो व्यू ऑल पे हम क्लिक कर लेते हैं बिकॉज वो स्क्रॉल हो गई है। Here you can see second he notice extension of last date. So चलिए इसे ओपन करते हैं और देखते हैं। सो yes, ये है वो particular notification extension of last date. So हम थर्ड पैरा देखेंगे जिसमें डेट है। So last date of online application for PhD admission program is hereby extended to Sunday eighth of August 2021। 8 अगस्त तक आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं, डेट्स को एक्सटेंड कर दिया गया है। सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में हैं, चेक कर लीजिएगा। अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट वेबसाइट पे और नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के पे जो कि आई हुई है jiwajiuniversity की तरफ से। सो यस, ये है वेबसाइट jiwaji dot E D U. Links आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, you can check it out. So आपको इस पर्टिकुलर वेबसाइट पे सबसे पहले विजिट करना है एंड देन स्क्रॉल करेंगे तो लेटेस्ट नोटिस वाला सेक्शन आपको पता है कि होता है, हमने ऑलरेडी कई बार देखा है। लेटेस्ट न्यूज़ इसमें होती है। फर्स्ट न्यूज़ है subject wise list. So yes, जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं फॉर इंटरव्यू उनकी लिस्ट अवेलेबल है। जेआरएफ और एंट्रेंस टेस्ट, ओके, दोनों के ही थ्रू जो सेलेक्टेड हैं, मतलब जो जेआरएफ कैटेगरी के थे उनके भी नाम और जो एंट्रेंस टेस्ट क्वालिफाई किया जिन्होंने उनके भी नाम लिस्ट में अवेलेबल हैं। सो चलिए इसे ओपन करते हैं और इसे देखते हैं। सो यस, ये है लिस्ट jiwajiuniversity ग्वालियर। सबसे पहले ओवरव्यू है, आप इसको देख सकते हैं। थर्ड पैराग्राफ में है डॉक्यूमेंट से related information that the candidates are required to bring the copies of all the marksheets from high school to PG, M Phil etcetera, जितनी भी मार्कशीट्स हैं हाई स्कूल से लेके एम फिल तक, okay. And they are also advise to bring the copy of admission registration form. तो आपने सेव किया होगा, आपको मैंने बोला है, बोला था इनफैक्ट हर वीडियो में बोलते हैं। सो आपको उस रजिस्ट्रेशन फॉर्म की कॉपी, साथ में एडमिट कार्ड और ये सारे डॉक्यूमेंट्स ऑब्वियसली ओरिजिनल में और फोटो कॉपीज मेनली इनकी ले जानी होगी काउंसलिंग के लिए, बेसिकली इंटरव्यू। एंड ऑल्सो साथ में एक ब्रीफ आपका टेंटेटिव राइटअप होगा of the field on which you wish to pursue the research. So बहुत डिटेल्ड और बहुत यू नो प्रॉपर स्ट्रक्चर में रिसर्च प्रपोजल नहीं लिखा है, बट एक ब्रीफ आप टेंटेटिव राइटअप प्रिपेयर कर सकते हैं, करना होगा आपको आप फील्ड से रिलेटेड कि यस आप पर से किसी भी फील्ड से पर, जैसे पोल्यूशन है, सो आप पोल्यूशन इन जनरल इन जनरल और स्पेसिफिकली पर से आप एयर पोल्यूशन पे वर्क करना चाहते हैं, so it's just an example. So आप उससे रिलेटेड एक राइटअप प्रिपेयर कर सकते हैं कि इस पे हम करना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं एक्सेट्रा। सो आप इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, राइट। सो इसके बाद यहाँ पे आपको लिस्ट मिलेगी, सब्जेक्ट वाइज है और जेआरएफ और टेस्ट एक साथ ही लिखा हुआ है। सो देखिए जैसे कि ये इंग्लिश की लिस्ट है, कैटेगरी है, application numbers and here you can see कि कैसा मोड है। सो पहले टेस्ट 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 लिखा हुआ है, लास्ट में आपको दो सीट्स पे जेआरएफ दिखेंगे, ओके, इंग्लिश के लिए। इसी तरह हर सब्जेक्ट का है, सो आपका जो भी सब्जेक्ट हो आप उसकी लिस्ट देख सकते हैं। इसी तरह से सारे जो नाम है वो मेंशन है। रेस्ट आई डोंट थिंक अभी डेट आई है, आपको डेट्स बहुत ही जल्द बता दी जाएंगी, अभी सिर्फ लिस्ट अवेलेबल है। सो डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर रखिएगा एंड Hopefully within one और टू वीक आपको इंटरव्यू के लिए कॉल आ जाएगी या मेनली dates अनाउंस हो जाएंगे और आपको जाकर इंटरव्यू देना होगा। ओके, सो ये थी अपडेट अबाउट jiwajiuniversity। अब आप देखते हैं next website. Now next is iitgoa। So इससे रिलेटेड बहुत स्पेसिफिक अपडेट नहीं है, आपने कमेंट्स में पूछा था इसलिए इसे इंक्लूड कर रही हूँ। सो शायद कंप्यूटर साइंस का पहले नहीं अवेलेबल था, सो आप लिस्ट देख सकते हैं और बाकी भी लिस्ट को आप देख सकते हैं शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स की। आई थिंक इंटरव्यूज़ भी हो चुके होंगे काफ़ी डिपार्टमेंट्स के। सो येस, आपने कंप्यूटर साइंस अगर पूछा था तो यहाँ पे लिस्ट अवेलेबल है, आप इसे चेक कर सकते हैं। Now next is Bhagalpur University और तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी। सो इससे रिलेटेड बेसिकली पहले आपने देखा होगा कि अवेलेबल नहीं था लिंक जिसके थ्रू आपको अप्लाई करना है। इससे रिलेटेड भी कमेंट्स से कमेंट्स थे। तो अभी जब आप इस पर्टिकुलर वेब पेज पे, वेबसाइट पे विजिट करेंगे, लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है, यहाँ ऑप्शन है PhD पैट 21, इस पर क्लिक कीजिएगा। देन यहाँ पे आपको ये ऑप्शन दिख जाएगा अप्लाई ऑनलाइन नाउ। किसी भी तरह की आपको कोई क्वेरी है तो आप मोबाइल नंबर देख सकते हैं, इन पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या फिर ईमेल भी कर सकते हैं। ओके, सो ये है पोर्टल जिसके थ्रू आपको अप्लाई करना है। एंड बाकी hpu से रिलेटेड जो आपकी क्वेरीज़ हैं, आई डोंट थिंक अभी भी अप्लाई हो रहा है, बट अगर एप्लीकेशन आप में से किसी ने किया है तो आप हमें बता सकते हैं। अभी हम एक बार उस वेबसाइट को भी विजिट कर लेते हैं। सो, ये है वेबसाइट, आपने विजिट किया होगा। सो, इसमें अपडेट यही है कि देखिए एडमिशन नोटिस यहाँ पे अवेलेबल हुआ है। आई डोंट थिंक ये पहले था जब हमने उसे डिस्कस किया था, बट इसके बाद भी आप सेम ही हैं जब आप अप्लाई करेंगे। यहाँ आपको PhD, okay sorry, so PhD direct का ये ऑप्शन आपको दिख रहा है, आप इस पर क्लिक करके येस अप्लाई कर सकते हैं। सो डायरेक्टली आपको अप्लाई करना है। यहाँ पे आप फिर से सब्जेक्ट्स देख सकते हैं। अब तो ये मेरिट बेस्ड ही है। ओके, सो अभी तक ये कंफ्यूजन थी, तो आई थिंक इंटरव्यू भी नहीं होगा शायद, I am not sure because कुछ भी स्पेसिफिकली नहीं मेंशन था, बट हाँ यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरिट बेस्ड लिखा है। तो मेरिट बेस्ड यूजुअली मतलब एकेडमिक्स और आपके जो भी मार्क्स हैं जे आर एफ में या फिर नेट, हाँ जे आर एफ में, सो वो कंबाइन करके कुछ होगा, बट हो सकता है इंटरव्यू भी हो, so I am not sure. Please आप कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा जो ऑफिशियल हेल्पलाइन नंबर्स हैं या ईमेल्स हैं। जिस भी सब्जेक्ट के लिए आपको अप्लाई करना है आप उस पर क्लिक कर सकते हैं। देन यहाँ पे आप टर्म्स एंड कंडीशंस को पढ़ सकते हैं। ये अभी स्क्रॉल नहीं हो रहा है, आई मीन ये सेम इशू जो पोर्ट्रेट लैंडस्केप मोड का होता है मोबाइल वर्जन में, आप इसे ओपन करेंगे होगा, चेक बॉक्स पे क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। ओके, सो येस अप्लाई आप कर सकते हैं अभी, application forms are active now. Okay, so yes ये थी कुछ यूनिवर्सिटीज़। अगर मैं कुछ मिस कर रही हूँ किसी यूनिवर्सिटी का तो आप कमेंट में बता दीजिएगा। एंड आईआईटी जम्मू के जो लिस्ट है वो डायरेक्टली मेल किया गया है, आपने कमेंट में देखा होगा, मैंने पिन कर दिया था। अभी आपसे रिक्वेस्ट है आईआईटी भिलाई का भी अगर सेम है तो आप बताइएगा, बिकॉज आई थिंक कि ऐसा हो सकता है, इसीलिए मैंने आईआईटी जम्मू से रिलेटेड आपसे पूछा था। और थैंक यू सो मच कि आपने रिप्लाई किया पॉजिटिवली। सो येस ये थी अपडेट्स और that is it for today video. Helpful लगा तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। So that is it for today. Thank you so much for watching.